Namaskar Doston, बात करें अगर कीबोर्ड की तो आप सभी को पता होगा कि एक कंप्यूटर सिस्टम में कीबोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जाहिर सी बात है, अगर आपको कोई भी चीज़ टाइप करना हो या लिखना हो तो आप कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया कि एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में टोटल 104 कीज़ होते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आपको इन 104 कीज़ का प्रॉपर इस्तेमाल आता है तो मैक्सिमम का आंसर होगा नहीं। इन्हीं 104 कीज़ में कुछ कीज़ होते हैं जो कि हमारा F1 से लेके F12 तक होता है, जिन्हें हम फंक्शनल की बोलते हैं। तो आज की वीडियो में हम इन्हीं फंक्शनल की के बारे में पढ़ेंगे। तो मेरा नाम है दानियाल, चलिए बिना टाइम गवाए आज की वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों हम लोग आ गए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहले कि F1 की का क्या इस्तेमाल होता है। F1 की को बेसिकली हम यूज़ करते हैं अगर मुझे किसी भी एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर में हेल्प चाहिए होता है तो हम F1 की का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ मैंने वर्ड पैड को ओपन कर लिया, यहाँ पे अगर हमें इससे रिलेटेड कुछ हेल्प चाहिए तो हम क्या करेंगे, सिंपली F1 को प्रेस करेंगे। जैसे मैंने F1 को प्रेस किया, इसका हेल्प मेनू आपको ओपन होकर सामने आ जाएगा। अभी आपको इंटरनेट कनेक्टेड नहीं है इसीलिए ये दिखा रहा है look like you are not connected to the internet. इसी तरह से अगर आप मान लीजिए क्रोम में यहाँ आपको कोई हेल्प चाहिए तो यहाँ भी आप क्या कर सकते हैं, F1 को प्रेस कर दें तो आपको सीधे क्या हो जाएगा, हेल्प मेनू ओपन हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ F1 press करता हूँ, आप देख सकते हैं हेल्प मेनू हमारा यहाँ ओपन हो जाता है। तो F1 का हम बेसिकली यही यूज़ करते हैं कि अगर मुझे हेल्प चाहिए हो तो हम F1 की का इस्तेमाल करते हैं।
अब हम लोग देखते हैं कि F2 की का क्या इस्तेमाल होता है। F2 की का बेसिकली हम यूज़ करते हैं अगर मुझे किसी फाइल या फोल्डर का नाम रीनेम करना हो तो उस केस में मुझे F2 की का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। जैसे यहाँ मेरा एक फोल्डर है, इस पर हम क्लिक करते हैं और जैसे F2 को प्रेस करते हैं ये हमारा सिलेक्ट हो जाता है। अब यहाँ तो आप सीधे या बैक स्पेस प्रेस करें या डायरेक्ट नाम भी लिख सकते हैं। अब यहाँ आपको जो भी नाम लिखना है, यहाँ मैंने जो नाम लिखा, नाम न्यू फॉर्म मैंने लिख दिया, तो ये रीनेम होकर आपका नया नाम आ जाएगा। मान लीजिए इस वाले को भी चेंज करना है तो इस पर भी आप F2 select कीजिए, आप अब डायरेक्ट नाम लिख सकते हैं। अगर यहाँ मैं फाइल लिख दूँ तो इसका नाम क्या हो जाएगा, फाइल हो जाएगा। तो F2 की बेसिकली हम क्या क्यों यूज़ करते हैं, अगर मुझे किसी फाइल या फोल्डर का नाम रीनेम करना हो तो इस्तेमाल करते हैं। ये तो हो गया आपको सिंपल यूज़। एक और यूज़ है F2 की का, वो ये है कि अगर आप उसको कंट्रोल के साथ MS Word में प्रेस करते हैं तो आपका जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो किस टाइप से प्रिंट होगा उसका प्रीव्यू देगा। यहाँ मैं MS Word open कर लेता हूँ, ये मेरा रिज्यूम है। अगर मैं यहाँ सीधा क्या करूँ, कंट्रोल को प्रेस करते हुए F2 को प्रेस करूँ तो ये हमारा प्रीव्यू को खोल देगा कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो किस टाइप से प्रिंट होगा, आप उसको पहले से प्रीव्यू करके देख सकते हैं। तो ये दो इस्तेमाल होता है हमारा F2 की का।
तो अब हम देखते हैं कि F3 की का क्या यूज़ होता है।
F3 की का बेसिकली हम इस्तेमाल करते हैं कि अगर मुझे कोई पैराग्राफ है उसको अपर केस में करना है या लोअर केस में करना है या सेंटेंस केस में करना है, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। हम सीधा आपको ले चलते हैं वर्डपैड पे और यहाँ आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं। यहाँ मैंने कुछ टेक्स्ट ले लिया। अब मैं इसको क्या करता हूँ, पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं जैसे यहाँ इसको शिफ्ट के साथ F3 press करूँगा तो ये कन्वर्ट होने लगेगा। ये देखिए अभी आपका क्या हो गया, अपर केस में आ गया। फिर से मैं दोबारा करता हूँ तो ये आपका पूरा का पूरा सेंटेंस लोअर केस में आ गया। फिर से मैं प्रेस करूँगा शिफ्ट के साथ तो ये आपका क्या हो गया, सेंटेंस केस में आ गया। तो बेसिकली हम F3 का इस्तेमाल करते हैं शिफ्ट के साथ। अगर मुझे कोई पैराग्राफ को अपर केस में या लोअर केस में या सेंटेंस केस में कन्वर्ट करना हो तो हम F3 की का इस्तेमाल करते हैं।
F4 की का इस्तेमाल हम करते हैं अगर मुझे अपने सिस्टम का पावर मेनू ओपन करना है, जिसमें मुझे शट डाउन, स्लिप ये सब मिलता है, तो हम सीधा सिंपल क्या कर सकते हैं, अल्ट के साथ F4 को प्रेस करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, पावर मेनू ओपन होगा। देखिए मैं अल्ट के साथ F4 press कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ कि आपका पावर मेनू ओपन हो गया, जिसके अंदर आपको shut down, sleep, sign out ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। दूसरा यूज़ क्या है इसका कि अगर आप अल्ट के साथ F4 किसी डॉक्यूमेंट में या किसी सॉफ्टवेयर में प्रेस करते हैं तो आपका वो सीधा क्लोज हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हम क्लिक करके क्लोज करते हैं, लेकिन अगर आपको बिना माउस किए कीबोर्ड से ही करना है तो आप सीधा क्या कर सकते हैं, अल्ट के साथ F4 को प्रेस करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट जो होगा आपका वो बंद हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। तो ये यूज़ होता है हमारा किसका, F4 की का। अब हम बताते हैं आपको कि F5 की का क्या यूज़ होता है। ये सारे लोगों को पता है कि F5 की का क्या यूज़ होता है, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। F5 की का यूज़ हम बेसिकली Refresh करने के लिए करते हैं। एक तो आपका क्या Refresh, राइट क्लिक किया और Refresh पे क्लिक कर दिया तो Refresh हो जाता है, लेकिन हम सीधा F F5 को प्रेस करके भी Refresh कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैं F5 डाल रहा हूँ तो आपको जितना ये सिस्टम है आपका Refresh हो रहा है।
अब हम बात करते हैं
कि F6 की का क्या इस्तेमाल होता है। F6 की का बेसिकली हम इस्तेमाल करते हैं, जो आपका नीचे task bar दिख रहा है उसको अगर सिलेक्ट करना है तो आप F6 की का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ F6 को प्रेस करता हूँ, आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे ये task bar में जो एम एस माइक्रोसॉफ्ट एज था वो सिलेक्ट हो गया। फिर से मैं करता हूँ तो इधर आके टेम्परेचर वाला, फिर से मैं करता हूँ तो आगे आ गया जिसमें आपको हिडन आइकन जो भी होंगे वो दिखेगा। फिर से मैं F6 को प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ सबसे एंड में आ गया। फिर आप प्रेस करेंगे F6 तो आपका कहाँ आ जाएगा, स्टार्टिंग में आ जाएगा। तो ये यूज़ होता है आपका F6 का। बेसिकली जो आपके task bar में जो जो चीज़ों को आपने पिन किया है उसके सिलेक्शन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं हम देखते हैं F7 की के बारे में।
F6 की का।
F7 की का यूज़ हम स्पेलिंग चेक करने के लिए या फिर Grammar चेक करने के लिए करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक वर्ड लिखा कंप्यूटर, जिसका स्पेलिंग मैंने गलत कर दिया। एक और वर्ड मैं लिखने जा रहा हूँ सर्टिफिकेट, जिसका स्पेलिंग भी मैं गलत लिखूँगा। उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाऊँगा कि क्या F7 से स्पेलिंग चेक वाला पॉपअप ओपन होता है या नहीं होता है। तो चलिए हम प्रेस करते हैं F7। जैसे मैंने यहाँ पे F7 को प्रेस किया, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कि पॉपअप मेनू ओपन होके आ गया, जहाँ पे आपका कंप्यूटर वर्ड अगर रॉन्ग है तो वो आपको दिखा रहा है कि ये रॉन्ग है। आप उस पर क्लिक करके जो सही है आप चेंज पे क्लिक करके उसको सही कर देंगे। इसी तरह से जब हम सर्टिफिकेट को सिलेक्ट करते हैं तो उसको सिलेक्ट करने के बाद मुझे पॉपअप में दिखा रहा है कि सर्टिफिकेट का तीन ऑप्शन सही है, है ना। आपको जो ऑप्शन आपके हिसाब से आपको सही है यूज़ करना है उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप चेंज पे क्लिक कर देंगे तो आपका वो भी वर्ड क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। उसके बाद आप क्या कर देंगे, यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो भी गलत वर्ड है वो ठीक हो जाएगा। नॉर्मली मैंने यहाँ पे एक डेटा प्रिपेयर कर लिया है, आप देख सकते हैं मैंने कुछ डेटा ले लिया है। अभी मैं इसमें क्या करूँगा, आपको यूज़ करके दिखाऊंगा कि F8 की का कैसे इस्तेमाल होता है। अभी मैं जो अगर राइट एरो से इसको मूव कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि ये सिलेक्शन मूव हो रहा है, लेकिन अगर मुझे इस सिलेक्शन को लॉक करना हो तो उसके लिए हम सीधा F8 की का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम जैसे F8 की को प्रेस करेंगे वहाँ से सेल हमारा क्या होगा, लॉक होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए मैंने अभी जैसे प्रेस किया ये सेल हमारा क्या हो गया, लॉक हो गया। अब इस लॉक सेल को आप ऊपर भी ले जा सकते हैं, नीचे भी ले जा सकते हैं, जिस साइड आपको एक्सपैंड करना है एक्सपैंड कर सकते हैं। तो ये यूज़ होता है हमारा F8 की का। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि F9 की का क्या यूज़ होता है। बेसिकली F9 function की का यूज़ हम तब करते हैं जब हम अपने कंप्यूटर सिस्टम में विंडोज़ को इंस्टॉल कर रहे होते हैं, तो उस समय हमें अगर बूटेबल पेज पे जाना हो तो उसके लिए हम डायरेक्टली F9 की का यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम F9 की को प्रेस करेंगे वैसे हम कहाँ पहुँच जाएंगे, बूटेबल पेज के अंदर पहुँच जाएंगे।
F10 की का यूज़ हम करते हैं राइट क्लिक करने के लिए। अभी अगर मुझे मैनुअली राइट क्लिक करना होता है तो हम माउस से क्या करते हैं, राइट क्लिक करते हैं। लेकिन अगर मुझे बिना माउस का यूज़ किए राइट क्लिक करना है तो हम क्या कर सकते हैं, अगर हम शिफ्ट के साथ F10 की को प्रेस करें तो आपका राइट क्लिक आ जाएगा। शिफ्ट को मैं प्रेस किए रहूँगा, जैसे F10 को करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ आपका राइट क्लिक ओपन हो जाएगा। तो राइट क्लिक का बेसिकली F10 से हम राइट क्लिक को ओपन करने के लिए यूज़ करते हैं।
F11 की का
यूज़ करते हैं हम अगर मुझे फुल स्क्रीन मोड में जाना है। सपोज़ कीजिए आप यहाँ यूट्यूब देख रहे हैं और आपको वहाँ फुल स्क्रीन मोड पे जाना है, तो आप सीधा क्या कर सकते हैं, F11 की को प्रेस कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ अभी अगर F11 की को प्रेस करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ हम फुल स्क्रीन मोड में आ गए। फिर अगर मुझे यहाँ से बाहर जाना है तो आप सिंपली फिर से F11 को प्रेस करेंगे, आप वहाँ से बाहर निकल जाएंगे। तो ये यूज़ होता है हमारा किसका, F11 की का।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.